Bhagat Singh के राजनीतिक दस्तावेज के पांचवें खंड में हम उनके प्रौढ़ राजनीतिक चिंतन के बारे में चर्चा कर रहे थे, जिसके तहत हम जो लेख पढ़ रहे थे वह थी राजनीतिक कार्यक्रम की रूपरेखा। और इसमें अब तक हम पढ़ चुके हैं कि किस प्रकार Bhagat Singh अपने साथियों तक अपने क्रांतिकारी विचारों की रूपरेखा तैयार करके पत्र के जरिए भिजवाते हैं और साथ ही वे बताते हैं कि कांग्रेस कितने बेमन से, या यूं कहें कि कुछ पूंजीपतियों के सहारे इस स्वराज की लड़ाई को लड़ रही है और उसका स्वराज का जो स्वरूप है स्वतंत्रता पाने का, वो महज कुछ चंद सहूलियतों तक ही सीमित है। वे सत्ता का हस्तांतरण तो चाहते हैं, लेकिन उसका कोई भी हिस्सा आम जनता के साथ बांटना नहीं चाहते। वे सारी सहूलियत पूंजीपति वर्ग के लिए चाहते हैं। अब हम यहां से आगे पढ़ेंगे। साथ ही Bhagat Singh ये भी बताते हैं कि किस तरह जो उनके क्रांतिकारी साथी हैं, यदि वे भी क्रांति को ठीक तरीके से नहीं समझ पा रहे हैं जिस रूप में Bhagat Singh ले रहे हैं, तो वह क्रांतिकारी साथियों से आग्रह कर रहे हैं कि वे इस आंदोलन से पीछे हट सकते हैं। तो अब यहां से हम आगे पढ़ेंगे, तो चलिए मेरे साथ। आभासी दुनिया के मेरे दोस्तों, शालिनी बोल रही हूं। जय भीम, हुल जोहार। तो दो चार पंक्तियां पीछे से ले रही हूं, कंटिन्यूटी बनी रहे। और स्पष्टता से कहें तो राज्य राजसत्ता का सामान्य जनता की कोशिश में से क्रांतिकारी पार्टी के हाथों में आना, इसके बाद पूरी संजीदगी से पूरे समाज को समाजवादी दिशा में ले जाने के लिए जुट जाना होगा। यदि क्रांति से आपका यह अर्थ नहीं है तो महाशय मेहरबानी करें और इंकलाब जिंदाबाद के नारे लगाना बंद करें। कम से कम हमारे लिए क्रांति शब्द में बहुत ऊंचे विचार निहित हैं और इसका प्रयोग बिना संजीदगी के नहीं करना चाहिए, नहीं तो इसका दुरुपयोग होगा। तो पिछले एपिसोड हमने यहीं पे खत्म किया था, अब मैं आगे पढ़ना शुरू करती हूं। लेकिन यदि आप कहते हैं कि आप राष्ट्रीय क्रांति चाहते हैं जिसका लक्ष्य भारतीय गणतंत्र की स्थापना है, तो मेरा प्रश्न यह है कि उसके लिए आप क्रांति में सहायक होने के लिए किन शक्तियों पर निर्भर कर रहे हैं? क्रांति राष्ट्रीय हो या समाजवादी, जिन शक्तियों पर हम निर्भर कर सकते हैं वे हैं किसान और मजदूर। कांग्रेसी नेताओं में इन्हें संगठित करने की हिम्मत नहीं है। इस आंदोलन में आपने स्पष्ट देख लिया है। तो किस प्रकार हिम्मत नहीं है, और वे दो आंदोलनों का जिक्र करते हैं, 1920 का मजदूर आंदोलन और 1922 का किसान आंदोलन। तो वह पिछले एपिसोड में इसके ऊपर हमने स्पष्ट तौर पर चर्चा सामने रखी थी, उसे आप सुन सकते हैं।
किसी और से अधिक इन्हें इस बात का एहसास है कि इन शक्तियों के बिना वे विवश हैं। जब उन्होंने Sampoorn आजादी का प्रस्ताव पास किया तो इसका अर्थ क्रांति ही था, पर इसका यानी कि कांग्रेसियों का मतलब यह नहीं था। तो मजदूर और किसान जब क्रांति के लिए आंदोलन के साथ जुड़े थे तब उनका मतलब अपने लिए भी आजादी की मांग था, जबकि कांग्रेसियों के लिए चंद सहूलियतें बुर्जुआ नेताओं के लिए और पूंजीपतियों के लिए ही था। टू डोमिनियन स्टेट्स की जो मांग थी वह यही स्पष्ट करती है। इसके ऊपर भी पिछले दो एपिसोड में हमने चर्चा करी है, आप उन्हें सुन सकते हैं। इसे नौजवान कार्यकर्ताओं के अभाव में पास किया गया था और इसका मतलब वे धमकी के रूप में करना चाहते थे ताकि अपना मनचाहा डोमिनियन स्टेटस हासिल कर सकें। आप कांग्रेस के पिछले तीनों अधिवेशनों के प्रस्ताव पढ़कर इस संबंध में ठीक राय बना सकते हैं। तो वे संदर्भ भी बता रहे हैं और कहां से स्पष्टता आ रही है उनके विचारों में ये भी बता रहे हैं। मेरा इशारा मद्रास, कलकत्ता और लाहौर अधिवेशन की ओर है। कलकत्ता में डोमिनियन स्टेट्स की मांग का प्रस्ताव पास किया गया। बारह महीने के भीतर इस मांग को स्वीकार करने के लिए कहा गया और यदि ऐसा ना किया गया तो कांग्रेस मजबूर होकर पूर्ण स्वराज या पूर्ण आजादी को अपना उद्देश्य बना लेगी। पूरी संजीदगी से वह इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को की आधी रात तक इस तोहफे को प्राप्त करने का इंतजार करते रहे और उन्होंने पूर्ण पूर्ण आजादी का प्रस्ताव मानने के लिए स्वयं को वचनबद्ध पाया, जो कि वे चाहते नहीं थे। तो यहां पर मैं आपको पहले भी कई बार कह चुकी हूं कि बाय फोर्स ज्यादा लगता था कोई भी आंदोलन करना गांधी का या कांग्रेस की तरफ से बनिस्बत बाय चॉइस के। जब उनके पास कोई चॉइस नहीं होती थी तो फोर्सफुली उन्हें अपने तरफ ध्यान आकर्षित करने का सरकार की ये आंदोलन करने पड़ जाते थे, जिसे वे चाहते हरगिज नहीं थे। ब्रिटिश हुकूमत को वे नाराज नहीं करना चाहते थे। और तब भी महात्मा जी ने यह बात छिपा कर नहीं रखी कि बातचीत के दरवाजे खुले हैं। यह था इनका वास्तविक आशय। बिल्कुल शुरू से ही वे जानते थे कि उनके आंदोलन का अंत किसी न किसी तरह के समझौते में होगा। इस बेदिली से हम नफरत करते हैं, न कि संघर्ष के किसी मसले पर समझौते से। तो यहां पर बहुत ज्यादा वैचारिक स्पष्टता उनकी दिखाई देती है। व्यंग्यात्मक शैली का वे प्रयोग कर रहे हैं, बहुत खिल्ली उड़ाते हुए वे कांग्रेस की मंशा को सामने रख रहे हैं कि हर तरह के आंदोलन में भी गांधी के पास ये स्पष्टता थी कि यदि बातचीत का से मसला हल हो जाएगा तो इस आंदोलन को हम नहीं करेंगे या स्थगित कर देंगे। और इसी तरीके से बहुत सारे आंदोलन हैं जब गांधी जो है यू टर्न मार लेते हैं हर आंदोलन से।
खैर, हम इस बात पर विचार कर रहे थे कि क्रांति किन किन ताकतों पर निर्भर है, लेकिन यदि आप सोचते हैं कि किसानों और मजदूरों को सक्रिय हिस्सेदारी के लिए आप मना लेंगे तो मैं बताना चाहता हूँ, वे किसी प्रकार की भावुक बातों से बेवकूफ़ नहीं बनाए जा सकते। वे साफ़ साफ़ पूछेंगे कि उन्हें आपकी क्रांति से क्या लाभ होगा, वह लाभ जिसके लिए आप उनसे बलिदान की मांग कर रहे हैं। तो कितनी स्पष्टता है Bhagat Singh के विचारों में, वे जो कहना चाहते हैं ये उनकी खूबी भी है कि अपनी बात स्पष्ट तौर पर जनता के समक्ष रखना भी एक कला होती है, जिससे जनता को समझ में आए कि आखिर उनका हित कहाँ है। भारत सरकार का प्रमुख लॉर्ड रीडिंग की जगह यदि सर पुरुषोत्तम दास ठाकुर दास हों तो उन्हें जनता को इससे क्या फ़र्क पड़ेगा? यदि लॉर्ड इरविन की जगह सर तेज बहादुर सप्रू आ जाएँ, राष्ट्रीय भावनाओं की अपील बिल्कुल बेकार है, उसे आप अपने काम के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते। आपको गंभीरता से काम लेना होगा और उन्हें समझाना होगा कि क्रांति उनके हित में है और अपनी, उनकी अपनी है, सर्वहारा श्रमिक वर्ग की क्रांति सर्वहारा के लिए। तो यहाँ पर Bhagat Singh अपने विचारों को स्पष्ट तौर पर रख रहे हैं कि जब तक आप उन्हें यह नहीं बताएँगे कि उन्हें उससे क्या हासिल होगा या उनकी भी हिस्सेदारी रहेगी इस पूर्ण स्वराज में, तब तक मजदूर और किसान आपके साथ नहीं हैं। जब आप अपने लक्ष्य के बारे में स्पष्ट अवधारणा बना लेंगे कि उसे उद्देश्य की पूर्ति के लिए अब आप अपनी शक्ति संजोने में जुट जाएँगे, तब दो अलग अलग पड़ावों से गुजरना होगा। पहला तैयारी का पड़ाव, दूसरा उसे कार्य रूप देने का। जब वह वर्तमान आंदोलन खत्म होगा तो आप अनेक ईमानदार व गंभीर क्रांतिकारी कार्यकर्ताओं को निराश व उचाट पाएँगे। लेकिन आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। भावुकता एक और रखो, वास्तविकता का सामना करने के लिए तैयार हो। क्रांति करना बहुत कठिन काम है। ये किसी एक आदमी के वश की बात नहीं है और न ही किसी निश्चित तारीख को आ सकती है। तो बहुत अच्छी तरीके से बातों को सामने रख रहे हैं कि जो लोग चाहते हैं कि आप आगे बढ़िए, AmbedkarNama पर भी हम अक्सर ये कमेंट सुनते हैं कि रतन लाल जी आप आगे बढ़िए, Bahujan समाज आपके साथ है। किस तरह साथ है इस बात की कोई आप रूपरेखा तैयार करके नहीं देते हैं। किस तरह है? लाइक करके, शेयर करके, कमेंट करके, कंट्रीब्यूट करके, जिसमें वैचारिक कंट्रीब्यूशन भी शामिल है या टेक्निकली इसको साउंड बनाने में मदद करके, किस तरह की आप AmbedkarNama के साथ खड़े होने की बात कर रहे हैं। तो वही सब बातें Bhagat Singh भी कह रहे हैं कि एक आदमी के होने से क्रांति नहीं आती और ये क्रांति की कोई फिक्स डेट भी नहीं होती। कब तक आपकी समझ पलटेगी, आपके विचारों में बदलाव आएगा, इसकी कोई एक फिक्स डेट नहीं होती। क्रांति करना एग्ज़ाम लिखने जैसा नहीं होता कि तीन घंटे में पूरी हो जाएगी।
ये तो विशेष सामाजिक आर्थिक परिस्थितियों से पैदा होती है और एक संगठित पार्टी को ऐसे अवसर को संभालना होता है और जनता को इसके लिए तैयार करना होता है। इन सब के लिए क्रांतिकारी कार्यकर्ताओं को अनेक कुर्बानियां देनी होती हैं। यहाँ मैं ये बात स्पष्ट कर दूं कि आप व्यापारी या व्यापारी हैं या सुस्थिर दुकानदार या पारिवारिक व्यक्ति हैं तो महाशय इस आग से न खेलें। लेकिन यहाँ पर मुझे फक्र के साथ कहना पड़ता है कि AmbedKarNama पारिवारिक व्यक्ति भी हैं रतन जी, और सिर्फ परि-, अ, अकेले ही नहीं पूरे परिवार को इसमें सहयोग के लिए उन्होंने एकजुट कर रखा है। एक नेता के रूप में आप पार्टी के किसी काम के नहीं हैं। पहले ही हमारे पास ऐसे बहुत से नेता हैं जो शाम के समय भाषण देने के लिए कुछ वक्त जरूर निकाल लेते हैं। ये नेता हमारे किसी काम के नहीं हैं। हम तो लेनिन के अत्यंत प्रिय शब्द पेशेवर क्रांतिकारी का प्रयोग करेंगे। पूरा समय देने वाले कार्यकर्ता क्रांति के सिवाय जीवन में जिनकी और कोई ख्वाहिश ही ना हो, इतने अधिक ऐसे कार्यकर्ता पार्टी में संगठित होंगे उतने ही सफलता के अवसर अधिक होंगे। पार्टी को ठीक ढंग से आगे बढ़ाने के लिए जिस बात की सबसे अधिक जरूरत है वह यह है कि कार्यकर्ता स्पष्ट विचार, प्रत्यक्ष समझदारी, पहलकदमी की योग्यता और तुरंत निर्णय कर सकने की शक्ति रखते हों। पार्टी में फौलादी अनुशासन हो, होगा और यह जरूरी नहीं कि पार्टी भूमिगत होकर ही काम करे, बल्कि इसके विपरीत खुले रूप में काम कर सकती है यदि स्वेच्छा से जेल जाने की नीति पूरी तरह छोड़ दी जानी चाहिए। इस तरह बहुत से कार्यकर्ताओं को गुप्त रूप से काम करते हुए जीवन बिताने की भी जरूरत पड़ सकती है, लेकिन उन्हें उसी तरह पूरे उत्साह से काम करते रहना चाहिए। और यदि और यही है वह ग्रुप जिससे अवसर संभाल सकने वाले नेता तैयार होंगे। तो पूरी रूपरेखा स्पष्टता से अपने सहयोगियों तक पहुँचा रहे हैं, अन्य क्रांतिकारी साथियों तक पहुँचा रहे हैं कि क्रांतिकारी आंदोलन को एक्चुअल में किस दिशा में बढ़ना चाहिए और उसके लिए किस तरह के लोगों की जरूरत है। परिवार का संबल लेकर यदि क्रांति को बीच में ही छोड़ देना चाहते हैं तो उसके लिए बेहतर होगा कि आप इस क्रांति में आए ही नहीं। ये भी स्पष्टता Bhagat Singh के विचारों में है। इसलिए शायद वे बार-बार नौजवानों को आ, का आह्वान करते हैं, क्योंकि नौजवानों के ऊपर पारिवारिक जिम्मेदारियाँ नहीं होती। हालाँकि परिवार के प्रति वे अपनी जिम्मेदारी को समझते हैं, लेकिन पत्नी नहीं है, बच्चे नहीं हैं, माँ बाप हैं तो माँ बाप की उनके अलावा और भी कई सारी औलादें होती हैं। तो एक औलाद को कुर्बान कर देने के बाद दुख तो होता है, लेकिन फिर भी दूसरी औलादों के सहारे रहा जा सकता है। इसलिए शायद वे नौजवानों को ज्यादा इसके लिए प्रेरित करते पाए गए हैं, क्योंकि वे खुद भी नौजवान थे और शादी के लिए उन्होंने बिल्कुल मना कर दिया था, क्योंकि वे बोलते थे कि अपनी चाची की तरफ इशारा करके कि चाचा भी जब क्रांतिकारी हैं और देश के बाहर चले गए हैं, चाची अकेली हैं, तो एक और लड़की को लाके उसकी जिंदगी के साथ वे खिलवाड़ नहीं करना चाहते, जबकि उन्हें मालूम था कि इसमें देश छोड़ना भी पड़ सकता है और जीवन भी छोड़ना पड़ सकता है।
पार्टी को कार्यकर्ताओं की जरूरत होगी, उन्हें नौजवानों के आंदोलनों से भर्ती किया जा सकता है। इसीलिए नवयुवकों के आंदोलन सबसे पहली मंजिल है जहां से हमारा आंदोलन शुरू होगा। युवक आंदोलन को अध्ययन केंद्र यानी कि स्टडी सर्कल खोलने चाहिए, लीफलेट, पैम्फलेट, पुस्तकें, मैगजीन छापनी चाहिए, क्लासों में लेक्चर होने चाहिए। राजनीतिक कार्यकर्ताओं के लिए मस्ती करने और प्रशिक्षण देने की ये सबसे अच्छी जगह होगी। तो Bhagat Singh जो है वो कम्युनिस्ट विचारों से काफी प्रेरित थे, मार्क्सवादी विचार भी और लेनिन विचार भी। और यदि अभी आप भूले ना हो तो मणिकर्णिका के पांचवें खंड में हमने इन सब चीजों के बारे में विस्तार से पढ़ा था, जो भी कुछ तुलसीराम जी ने लिखा था, क्योंकि वो एक मूवमेंट का हिस्सा भी थे, एक एक्टिविस्ट भी थे, कम्युनिस्ट एक्टिविस्ट, वो एक्टिविस्ट। और उसमें वो इस बात का उल्लेख करते हैं कि किस प्रकार कम्युनिस्ट पार्टियां जो हैं वो अपने कैडर्स को प्रशिक्षित किया करती थी, उनको क्लासेस दिया करती थी और जो एजेंडा है पार्टी का उसको स्पष्ट तौर पर उनके सामने रखा करती थी और पढ़ने के लिए भी विदेश भेजा करते थे वो लोग, खासकर रशिया, जो ब्राइट स्टूडेंट हुआ करते थे। और इसी कड़ी में आप AmbedkarNama को भी जोड़ सकते हैं। AmbedkarNama भी यहां से अपने Bahujan विचारकों या वे सभी विचारकों जिन्होंने समाज में तब्दीली या क्रांति लानी चाहिए, उन सब का पठन पाठन करके यहां से बच्चों को तैयार करने की एक छोटी सी मुहिम शुरू कर चुका है। तो मुझे बहुत खुशी है कि Bhagat Singh के विचारों को हम आगे लेकर जाने की कोशिश में जुटे हैं। उन नौजवानों को पार्टी में ले जा, ले लेना चाहिए जिनके विचार विकसित हो चुके हैं और वे अपने जीवन इस काम में लगाने को तैयार हैं। पार्टी कार्यकर्ता नवयुवक आंदोलनों को के काम को दिशा देंगे। पार्टी अपने काम प्रचार से शुरू करेगी, ये अत्यंत आवश्यक है। गदर पार्टी 1914-15 के असफल होने का मुख्य कारण था जनता की अज्ञानता, लगावहीनता और कई बार विरोध। इसके अतिरिक्त किसानों और मजदूरों का सक्रिय समर्थन हासिल करने के लिए भी प्रचार जरूरी है। पार्टी का नाम कम्युनिस्ट पार्टी हो। ठोस अनुशासन वाली राजनीतिक कार्यकर्ताओं की ये पार्टी बाकी सभी आंदोलन चलाएगी। तो यहाँ पर बता दूं कि वे कम्युनिस्ट पार्टी बोल तो रहे हैं, लेकिन उनके विचार जो है वो पूरा समाजवाद को पलटने की क्रांति है। यहाँ पर जो कम्युनिस्ट पार्टी में जो बुर्जुआ नेता हैं वे उन लोगों की बात नहीं कर रहे हैं। तो जो कम्युनिस्ट हैं वो इनके ऊपर अपना जो कॉपीराइट दिखाते हैं वो भी सही नहीं है, क्योंकि यदि Bhagat Singh के विचारों की उनकी सामाजिक क्रांति की तरफ किसी भी तरह की कोई कम्युनिस्ट पार्टी काम नहीं कर रही है तो उन्हें यह हक नहीं बनता कि Bhagat Singh को अपना कॉपीराइट के तहत इस्तेमाल करें।
ठोस अनुशासन वाली राजनीतिक कार्यकर्ताओं की पार्टी बाकी सभी आंदोलन चलाएगी। इसे मजदूर व किसानों की तथा अन्य पार्टियों का संचालन भी करना होगा और लेबर यूनियन कांग्रेस तथा इस तरह की अन्य राजनीतिक संस्थाओं पर प्रभावी होने की कोशिश भी पार्टी करेगी। पार्टी एक बड़ा प्रकाशन अभियान चलाएगी जिससे राष्ट्रीय चेतना ही नहीं, वर्ग चेतना भी पैदा होगी। सामाजिक सिद्धांतों के संबंध में जनता को सचेत बनाने के लिए सभी समस्याओं की विषय वस्तु प्रत्येक व्यक्ति की समझ में आनी चाहिए और ऐसे प्रकाशकों को बड़े पैमाने पर वितरित किया जाना चाहिए। लेखन सादा और स्पष्ट हो। मजदूर आंदोलन में ऐसे व्यक्ति हैं जो मजदूरों और किसानों की आर्थिक और राजनीतिक स्वतंत्रता के बारे में बड़े अजीब विचार रखते हैं। ये लोग उत्तेजना फैलाने वाले हैं या बौखलाए हुए हैं। ऐसे विचार या तो ऊल जलूल हैं या कल्पनाहीन। हमारा मतलब जनता की आर्थिक स्वतंत्रता से है और इसी के लिए हम राजनीतिक ताकत हासिल करना चाहते हैं। इसमें संदेह नहीं कि शुरू में छोटी मोटी आर्थिक मांगों और इन वर्गों के विशेष अधिकारों के लिए हमें लड़ना होगा। यही संघर्ष उन्हें राजनीतिक ताकत हासिल करने के अंतिम संघर्ष के लिए सचेत व तैयार करेगा। तो यहाँ पर Bhagat Singh का जो एक्सपोजर था वो काफी ज्यादा था। वो कई तरह की पुस्तकें पढ़ते थे और वे जिस वर्ग से आते थे वह अस्पृश्य वर्ग नहीं था। और यहीं पर डॉक्टर अंबेडकर के विचारों से इनका विरोधाभास झलकता है, जिसके ऊपर मैं अछूत समस्या में और नए नए राजनेताओं के अलग अलग विचार वाले एपिसोड में दोनों में ही आ, मैंने चर्चा करी थी कि किस प्रकार डॉक्टर अंबेडकर बोलते थे कि आर्थिक उत्थान से पहले सामाजिक उत्थान जरूरी है। जाति का विनाश में भी वे इस बात की पैरवी करते हैं। तो fallacy of socialist topic three, आप में से जो लोग भी uh, इस वक्त जाति का विनाश पढ़ रहे हो या जिन्होंने पढ़ी है वे इसको क्रॉस चेक कर सकते हैं। डॉक्टर अंबेडकर के विचार क्या थे और जो आज Bhagat Singh इस वक्त बोल रहे हैं उनके विचारों में किस तरह का कॉन्ट्राडिक्शन है। इसके ऊपर वैसे तो मैंने दो एपिसोड्स में चर्चा करी है जिसका मैं जिक्र कर चुकी हूं, आप उन्हें भी देख सकते हैं। इसके अतिरिक्त सैनिक विभाग भी संगठित होना होगा, करना होगा। ये बहुत महत्वपूर्ण है। कई बार इसकी बुरी तरह जरूरत होती है। इस समय शुरू करके आप ऐसा ग्रुप तैयार नहीं कर सकते जिसके पास काम करने की पूरी ताकत हो। शायद इस विषय को बारीकी से समझना जरूरी है। इस विषय पर मेरे विचारों को गलत रंग दिए जाने की बहुत अधिक संभावना है। ऊपरी तौर पर मैंने एक आतंकवादी की तरह काम किया है, लेकिन मैं आतंकवादी नहीं हूं। मैं एक क्रांतिकारी हूं जिसके दीर्घकालीन कार्यक्रम संबंधी ठोस व विशिष्ट विचार हैं जिन पर यहां विचार किया जा रहा है। शास्त्रों के साथी, मेरे कुछ साथी मुझे रामप्रसाद बिस्मिल की तरह इस बात के लिए दोषी ठहराएंगे कि फांसी की कोठरी में रहकर मेरे भीतर कुछ प्रतिक्रिया पैदा हुई है। इसमें कुछ भी सच्चाई नहीं है। मेरे विचार वही हैं, मुझमें वही दृढ़ता है और वही जोश व स्पिरिट मुझमें यहाँ है जो बाहर थी। नहीं, इससे कुछ अधिक है। इसलिए मैं अपने पाठकों को मैं चेतावनी देना चाहता हूं कि मेरे शब्दों को वे पूरी तरह ध्यान से पढ़ें। तो बहुत ज्यादा एक महीन लकीर होती है समझने में और उसको ना समझने में।
तो सारा जो खेल है वो समझ का फेर होता है। Bhagat Singh जो बात कह रहे हैं वे इस बात को स्पष्ट तौर पर लिख रहे हैं कि यदि दूर से देखा जाए तो मैंने जो घटना करी है, जो घटना मैंने की थी बम फेंक कर असेंबली में, वो एक आतंकवादी घटना की तरह दिखाई देती है, लेकिन ना तो वो घटना आतंकवादी है और ना ही उनका मकसद आतंकवाद फैलाना है। तो बहुत माहीन महीन फर्क होता है चीजों को समझ लेने में। रीड बिटवीन द लाइंस जिसको कहते हैं ना, वही बात वे कह रहे हैं। उन्हें पंक्तियों के बीच में कुछ भी नहीं देखना चाहिए। मैं अपनी पूरी ताकत से कहना चाहता हूं कि क्रांतिकारी जीवन से शुरू के चंद दिनों में के सिवाय ना तो मैं आतंकवादी हूं और न ही था, और मुझे पूरा यकीन है कि इस तरह के तरीकों से हम कुछ भी हासिल नहीं कर सकते। हिंदुस्तान समाजवादी रिपब्लिकन पार्टी के इतिहास से यह बिल्कुल स्पष्ट हो जाता है, हमारे सभी काम इसी दिशा में थे, यानी बड़े राष्ट्रीय आंदोलन के सैनिक विभाग की तरह अपनी पहचान करवाना। यदि किसी ने मुझे गलत समझ लिया है तो वह है तो वह सुधार कर लें। मेरा मतलब ये जरूर था कि केवल बम फेंकना न सिर्फ बेकार बल्कि नुकसानदायक है। पार्टी के सैनिक विभाग को हमेशा तैयार रहना चाहिए ताकि संकट के समय काम आ सके। इसे पार्टी के राजनीतिक काम में सहायक के रूप में होना चाहिए, ये अपने आप स्वतंत्र काम न करे। तो यहाँ पर वे रीड बिटवीन द लाइंस पढ़ने के लिए भी मना कर रहे हैं कि मेरे विचार इतने स्पष्ट हैं कि वाक्यों को तोड़ मरोड़ करने की कोई जरूरत नहीं है। एक तरीके से आगाह भी कर रहे हैं कि मेरे शब्दों को के साथ छेड़छाड़ न की जाए, मेरी वैचारिक स्पष्टता को समझने की कोशिश की जाए। तो इसके लिए आप एक मैं फिल्म का दोबारा उल्लेख कर देती हूं, रंग दे बसंती। बहुत अच्छी और बहुत हिट फिल्म है और उसमें Bhagat Singh के विचारों को बहुत अच्छे से फिल्मांकन उसका किया गया है कि Bhagat Singh यहाँ पर खुद मान रहे हैं कि इस तरह के एक बम फेंकने की इस घटना को छोड़ दिया जाए तो वे आतंकवादी बिल्कुल भी नहीं थे और ना ही उनका कोई मकसद इस तरह का था। वे स्पष्ट तौर पर कह रहे हैं कि क्रांतिकारी जीवन के शुरू के चंद दिनों के सिवाय ना तो मैं आतंकवादी हूं और ना ही कभी था। जैसे ऊपर इन पंक्तियों में बताया गया है कि पार्टी अपने काम को आगे बढ़ाए, समय-समय पर मीटिंगें और सम्मेलन बुलाकर अपने कार्यकर्ताओं को सभी विषयों के बारे में सूचनाएं और सजगता देते रहना चाहिए। यदि आप इस तरह से काम शुरू करते हैं तो आपको काफी गंभीरता से काम लेना होगा। इस काम को पूरा होने में कम से कम 20 साल लगेंगे। क्रांति संबंधी यौवन काल के 10 साल में पूरे होने के सपने को एक और रख दे। यदि ठीक वैसे ही जैसे गांधी के एक साल में स्वराज के सपने को परे रख दिया था।
न तो उनके लिए भावुक होने की जरूरत है और न ही यह सरल है। जरूरत है निरंतर संघर्ष करने, कष्ट सहने और कुर्बानी भरे जीवन बिताने की। अपने व्यक्तिवाद पहले खत्म करो, इंच इंच कर आप आगे बढ़ेंगे। इसके लिए हिम्मत, दृढ़ता और बहुत मजबूत इरादे की जरूरत है। इतने ही भारी कष्ट व कठिनाइयां क्यों ना हो, आपकी हिम्मत ना कांपे। कोई भी पराजय या धोखा आपका दिल ना तोड़ सके। कितने भी कष्ट क्यों ना आए, आपकी क्रांतिकारी जोश ठंडा ना पड़े। कष्ट सहने और कुर्बानी करने के सिद्धांत से आप सफलता हासिल करेंगे और ये व्यक्तिगत सफलता क्रांति की अमूल्य संपत्ति होगी। इंकलाब जिंदाबाद। 2 फरवरी 1931 और इसके एक महीने कुछ रोज बाद उन्हें फांसी पे, फांसी दे दी गई थी। लेकिन उस वक्त भी वे लगातार काम कर रहे थे, अपनी विचारधारा को फैलाने की कोशिश कर रहे थे, अपने क्रांतिकारियों को सही दिशा में बढ़ने के लिए प्रेरित कर रहे थे। ये काबिले तारीफ है। और साथ ही वे ये भी बता रहे हैं कि अपना व्यक्तिवाद, मैंवाद, अहमवाद को एक किनारे पर रखिए। समाज के लिए जो लोग भी काम करना चाहते हैं उन्हें थोड़ा बहुत तो कुर्बानी देनी ही पड़ती है। बिना कुर्बानी के कोई चीज आप हासिल नहीं कर सकते। और दूसरी बात वे ये भी बोल रहे हैं कि इसके लिए निरंतर प्रयास जरूरी है। दस वर्ष में यदि आप चाहे क्रांति आ जाएगी तो ऐसा नहीं होता। हाँ, आप लगातार जो काम करते हैं दस वर्षों बाद वो दिखना जरूर शुरू हो जाता है कि हाँ, आप ये काम कर रहे हैं। आज एक बच्चे को AmbEDKARNama ने विदेश भेजा है, अगले साल किसी दूसरे को भेजेंगे, उससे अगले साल तीसरे को भेजेंगे, हो सकता है दो बच्चों को भेज सकें। तो उसके लिए समाज का भी संगठित तौर पर उसमें शामिल होना जरूरी है। तो Bhagat Singh की विचारधारा को आगे बढ़ाने का काम इससे बेहतर AmbEDKARNama और कर भी नहीं सकता कि आपको शिक्षित करे यूट्यूब के माध्यम से और Bahujan वैचारिकी आपके सामने रखे और जहां तक संभव हो सके हमारे Bahujan समाज के जो क्रीमी लेयर बच्चे हैं उनको इतना सहयोग करे कि उनकी पढ़ाई ना रुके किसी कारण भी। कारण ज्यादातर आर्थिक होते हैं। तो इसी के साथ ये एपिसोड समाप्त हुआ और साथ ही ये लेख भी समाप्त होता है। लेकिन इसमें जो बात Bhagat Singh कह रहे हैं उनके ऊपर विचार करने की जरूरत है समाज को भी। क्रांति एक दिन का काम नहीं है, दस साल का भी काम नहीं है, इसमें बीस साल भी लग सकते हैं, लेकिन जोश नहीं ठंडा होने देना है। बस यही Bhagat Singh कह रहे हैं। इसी के साथ ये लेख समाप्त हुआ। अगले लेख में, अगले एपिसोड में अगले लेख के साथ आपके सामने मैं फिर हाजिर हो जाऊंगी। आज्ञा दीजिए, धन्यवाद।